Hello everyone, welcome back to our channel future study. तो गाइस, जो आपके पेपर नवंबर दिसंबर 2022 में होने वाले हैं third semester and fifth semester के, तो जो उसकी टेंटेटिव datesheet आ चुकी है, आपको कैसे डाउनलोड करना है इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं। तो सबसे पहले आपको इस वाले लिंक पर आना है, एग्जाम ड्यू ए सी इन, तो ये वाला लिंक हम आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, डायरेक्ट आप इस पेज पर ओपन हो सकते हैं। तो यहाँ से कैसे करना, तो यहाँ से आपको आना है datesheet वाली ऑप्शन पर, ये देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जब आप क्लिक करेंगे तो ये देख सकते हैं जो आपके सामने datesheet, जो फर्स्ट datesheet है ना, वही आपकी देख सकते हैं नवंबर दिसंबर 2022 के हैं। और ये अभी RegularCollege और NCWEB College के स्टूडेंट के हैं। ये एस ओ एल की datesheet अभी नहीं आई है, एस ओ एल की datesheet भी दो से चार दिन के अंदर आ जाएंगी। आप देख सकते हैं RegularCollege के एडमिशन जिन्होंने 2019, 20, 21 में एडमिशन लिया है, तो ये उनकी datesheet है। अगर किसी सब्जेक्ट में आपने सेमेस्टर फर्स्ट का पेपर नहीं दिया था, ईयर आया, एबसेंट आया, तो ये सेमेस्टर फर्स्ट का भी पेपर आप इन्हीं के साथ दे सकते हैं गाइस। तो ये देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ से आपको NCWEB RegularCollege के लिए datesheet है, एस ओ एल के लिए ये अभी नहीं है। एस ओ एल की जब आएगी आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी गाइस इसी चैनल पर, ठीक है। एस ओ एल स्टूडेंट भी इस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि जो आपकी भी datesheet है सेम ही होने वाली है, बस दो चार दिन का आगे पीछे हो सकता है। तो कब से स्टार्ट है आपको भी पता होना चाहिए। तो जैसे कि हम बीए प्रोग्राम का ओपन करते हैं एक datesheet, तो ये देख सकते हैं, तो ये देख सकते हैं जो हमने datesheet तो ओपन कर ली, लेकिन यहाँ देखिए तीस नवंबर से जो BA programme students fifth semester के जो पेपर स्टार्ट हो जाएंगे, तो आप मान के चलिए तीस नवंबर से आपके पेपर होंगे फिफ्थ सेमेस्टर के, एंड थर्ड सेमेस्टर स्टूडेंट के कब से पेपर होंगे तो ये देख लीजिए आप। तो थर्ड के है ना जिस गाइस ट्वेंटी दिसंबर से आपके स्टार्ट होने वाले हैं। जब फिफ्थ सेमेस्टर के पेपर ख़त्म होंगे ना उसके बाद ही आपके जो स्टार्ट होंगे थर्ड सेमेस्टर के। यहाँ से देख सकते हैं ट्वेंटी दिसंबर ही आपको यहाँ दिखाई दे रहा है जब से आपके पेपर स्टार्ट हो जाएंगे गाइस। तो इसी टाइप से अपनी datesheet चेक करनी है अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। एक चीज़ आपको और बता दें, एस ओ एल से ये उम्मीद मत कीजिए कि जो आपके पहले एडमिशन होंगे फिर आपको छः महीने बाद पेपर होंगे, क्योंकि जो आपके पेपर नवंबर में स्टार्ट है ये तो आपको कंफर्म हो चुका है। एस ओ एल ना नवंबर से पंद्रह दिन पहले भी ना एडमिशन लेके पेपर करा सकता है, ठीक है। तो ये बात आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए, ये उम्मीद में मत रहिएगा कि अभी तक एडमिशन नहीं हुए तो हम अपनी स्टडी स्टार्ट कैसे करें। तो आपको अपनी स्टडी स्टार्ट कर दीजिए प्लीज़। आपके पेपर नवंबर दिसंबर में ही होंगे और एडमिशन सितंबर या अक्टूबर के फर्स्ट वीक तक आपके हो सकते हैं। तो वीडियो को शेयर कीजिए और इसी टाइप से ना आपके जो बाकी कोर्स है उसकी भी आपको datesheet डाउनलोड करने लेनी है। रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट एंड NCWEB स्टूडेंट, ये देख सकते हैं यहाँ पर आपको अपने कोर्स वाइज datesheet मिल जाएगी, यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। और ये जो टेंटेटिव datesheet होती है ना, नाइन्टी परसेंट चांस होता है यही हो, टेन परसेंट हो सकता है तो चेंज हो, लेकिन चेंज होती नहीं है गाइस, यही होती है, ठीक है। तो वीडियो को शेयर कीजिए, टेलीग्राम WhatsApp Group ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you.